बिग बॉस सीजन 13 के विनर सद्धार्त शुक्ला के निधन हो जाने से इंडस्ट्री में मानू पूरा हाली पंसा भर गया है क्योंकि अब तो इतना डर लगने लगा है कि कल क्या हो पता ने सद्धार्त जो इतने फिट थे सद्धार्त जो इतना ज़ादा अपनी फिटनेस का खयार रखते थे सद्धार्त जो हर वक्त अपने परिवार अपनी फैमिली अपनी लाइफ की गोल्स का हमेशा खयार रखते थ उस सिधार्थ शुकला का चानक से हाट अटेक्स निधन हो जाना सबसे बड़ा दुखत था ऐसे में हम आपको बता दे सिधार्थ शुकला के परिवार की कुछ यादे हैं चो शयद आपको मालूम ना हूँ सिधार्थ की मौम और शेहनास की मौम जब मिली थी तो उस वक्त की ये तस्वीरे काफी बारल हुई थी जी हाँ शेहनास गिल और सिधार्थ शुकला की मौम साथ में पोस्ट देती नसर आई थी ये तस्मीरे काफी खुबसुरत थी, दरसल सलीबरेशन का मौका था, और शेहनाज की फैमिली भी मुंबयाई थी, सिधार्थ की मौम नी उनका दिलसे सभागत किया था ये रिष्टा शेहनाज और सद्धार्थ का सिर्फ और सिर्फ इन तक सिमित नहीं था ये रिष्टा इन दोनों के परिवार में भी जुड़ गया था यही कारण है कि शेहनाज और सद्धार्थ के परिवार बाले हमेशा एक दूसरे के साथ रहे अगर आपने देखा हो तो हाली में सद्धार्त के लिए शाहबाज जो शेहनास के भाई है उन्होंने एक पोश्ट शेर किया और वो पोश्ट में उन्होंने ये कहा है कि सद्धार्त शुकला जो है उनका परिवार जो है शेहनास का परिवार है उनकी मौम की जिम्मदारियों क लिए भी वो ये बात कहते नजर आए कहीं न गहीं इस बाइज से साबित होती है ये बात की वाकरी में शहबाज जो हैं बहुत जादा टूटे हैं अपनी बेहन के हालत देखकर वो बहुत जादा तूट गये हैं सद्धार्ट शुकला के गुजर जाने के बाद शहनास पूरी तरह से खोई हुई है इसी कारण से शहबाज भादेशा ने एक के बाद एक पोटो शेर की अपना दुख साहिर किया और ये भी कहा तेरा दर्द मेरा दर्द योर फैमली इस माई फैमली ये कहकर स्टोरी शेर करते वे शेर ली कर सिधार्ट के लिए फिर से शहनास के परिवार वाले टूटे हैं ये बात कहते निजर आए नेक्श नाइन यूजूम से तुपते गरेपो